marwadimedia आप देख रहे हैं। आज है 18 नवंबर 2024 सोमवार का दिन, हिंदू तिथि मार्ग शीर्ष माह की तृतीया है। नजर डालेंगे आज की बड़ी खबरों पर। शुरुआत करेंगे देश की बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने शनिवार रात लंबी दूरी की हाइपरसोनिक मिसाइल की सफल टेस्टिंग की है। इसका वीडियो शेयर करते हुए DRDO ने बताया कि ओडिशा के तट के पास APJ Abdul Kalam आजाद द्वीप से मिसाइल को ग्लाइडेड व्हीकल से लॉन्च किया गया। मिसाइल की फ्लाइट ट्रेजेक्टरी की ट्रैकिंग के बाद टेस्टिंग सफल मानी गई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रविवार सुबह एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा कि भारत अब उन चुनिंदा देशों के ग्रुप में शामिल हो गया है जिनके पास ऐसी सैन्य तकनीक है। यह एक बड़ी उपलब्धि है और यह देश के लिए एक ऐतिहासिक पल है। वैसे आपको बता दूं, लंबी दूरी की इस हाइपरसोनिक मिसाइल की रेंज 1500 किलोमीटर से ज्यादा है। आगे बढ़ते हैं देश की एक और बड़ी खबर। दिल्ली सरकार के परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने पद और पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। कैलाश गहलोत ने रविवार सुबह आपके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल को पत्र लिखकर इस्तीफे का ऐलान किया है। इस्तीफे के साथ उन्होंने अरविंद केजरीवाल को एक पत्र लिखा है और पत्र में कहा है कि पार्टी ने जनता से जो वादे किए थे वह पूरे नहीं किए हैं। वहीं दिल्ली की सीएम आतिशी ने गहलोत का इस्तीफा स्वीकार करते हुए कहा है कि यह भी भाजपा का एक गंदा षड्यंत्र है। बहरहाल आगे बढ़ जाते हैं राजस्थान से बड़ी खबर। इस साल जमकर हुई बारिश और बाढ़ से राज्य में खरीफ सीजन में फसलों को बड़ी मात्रा में नुकसान हुआ है। राज्य में 4,48,75,089 खसरों और 13,01,055 हेक्टेयर में फसल खराबा हुआ है। दरअसल यह आंकड़ा सामने आया है। राज्य में 413 तहसीलों में 9747 पटवारियों, 2603 गिरदावरों द्वारा की गई फसल की गिरदावरी में अजमेर में 17,42,793 खसरों की गिरदावरी हुई है। राज्य में सबसे अधिक नुकसान अजमेर में ही हुआ है। वहीं नुकसान के मामले में जोधपुर दूसरे स्थान पर रहा है तो झुंझुनू में सबसे कम नुकसान आंका गया है। इसके अलावा भरतपुर, सवाई माधोपुर और बीकानेर में 100% गिरदावरी हुई है, जबकि दौसा, उदयपुर, धौलपुर, टोंक में 99% से अधिक की गिरदावरी हुई है। इसके अलावा 7 जिलों में किसानों ने भी अपने मोबाइल फोन के जरिए खुद फसलों की गिरदावरी की है। अब ये नुकसान के आंकड़े सामने आए हैं। देखने वाली बात ये रहेगी कि सरकार नुकसान की कितनी भरपाई करती है, यानी कि किसानों को मुआवजा मिलेगा या नहीं मिलेगा तो कितना मिलेगा, इस पर अब सरकार अपने स्तर पर फैसला लेगी। खैर आगे बढ़ जाते हैं। यह खबर आपके लिए बेहद काम की है। देखिए, अभी शादियों का सीजन चल रहा है और राजस्थान में शादियों के माहौल में साइबर ठगों ने शादी कार्ड को ही ठगी का जरिया बना लिया है। ठगों की ओर से व्हाट्सएप मैसेज के जरिए शादी कार्ड की फाइल भेजी जाती है, जिसे डाउनलोड करते ही आपके डिवाइस पर अनधिकृत ऐप सक्रिय हो जाता है और सारे डेटा यह एप्लीकेशन ठगों तक पहुंचा देता है, जिसके माध्यम से ठग ठगी को अंजाम दे देते हैं। अगर आपको इस ठगी से बचना है तो किसी भी अज्ञात नंबर से आए अटैचमेंट को डाउनलोड न करें। ऐसे मामलों की सूचना तुरंत साइबर हेल्पलाइन 1930 या फिर नजदीकी थाने में दे। दरअसल राजस्थान पुलिस ने एक्स पर साइबर चोरों की नई चाल पर लोगों को अलर्ट रहने की अपील की है। दरअसल कुछ एक दिनों पहले एक ऐसा ही मामला सामने आया था। पीड़ित के मुताबिक उसके पास अनजान नंबर से व्हाट्सएप पर शादी का कार्ड आया था। पूरे कार्ड में जितने भी नाम थे उनमें से किसी को वह जानता नहीं था। सोचा किसी ने गलती से भेज दिया होगा। करीब 4 दिन बाद उसे पता चला कि उसके अकाउंट में 4.5 लाख रुपए निकाल लिए गए हैं। अब देखिए, यहाँ पर बड़ी जानकारी आपको दे दूं, शादी का कार्ड आपके पास PDF बनकर आएगा, लेकिन अगर आपके पास अनजान नंबरों से कोई शादी का कार्ड का मैसेज आए और वहां पर .apk, .exe और यह देखिए जो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है यह लिखा हुआ होता है, तो ऐसे लिंक पर बिल्कुल भी क्लिक नहीं करें, क्योंकि ऐसा करते ही आपके मोबाइल में APK file download हो जाती है और ठग आपके फोन को हैक कर लेते हैं। तो बड़ी जानकारी आपके लिए यह है, अगर किसी अनजान नंबर से किसी भी फाइल का लिंक आता है तो आप उस पर क्लिक करने से बचें। आगे बढ़ जाते हैं, एक और बड़ी खबर। बाड़मेर में ई मित्र संचालक के घर में करीब 70 लाख रुपए की ज्वेलरी और केस की चोरी हो गई। शनिवार रात करीब 2 बजे खिड़की के सरिये तोड़कर चोर घर के अंदर घुस गए। चोर घर से लोहे की पेटी बाहर ले गए, जिसमें करीब 80 तोला सोना और 2 किलो चांदी की ज्वेलरी और करीब 2 लाख रुपए केस थे। यही नहीं, चोर बच्चों के गुल्लक फोड़कर भी पैसे ले गए। घटना ग्रामीण थाना इलाके के चुल्ली गांव की है। बताया जा रहा है कि घर में 3 कमरे हैं। परिवार के सदस्य अन्य कमरे में सो रहे थे। सुबह जब उठे तो रूम का गेट खोलने की कोशिश की तो वह अंदर से बंद मिला। सूचना पुलिस को दी गई। SP और DSP ने मौके पर पहुंचकर घटना की जानकारी ली। अब डॉग स्क्वाड बुलाकर चोरों की तलाश शुरू हो चुकी है। बाड़मेर से एक और बड़ी खबर, जमीन विवाद में छोटे बेटे और बहू ने खेत में काम कर रही अपनी बुजुर्ग मां के पैर पकड़कर बेरहमी से घसीटा। इसके बाद जमीन पर लेटी मां की लाठियों से पिटाई कर दी। बेटे और बहू ने मां की छाती पर पैर मारा। मारपीट में बुजुर्ग महिला घायल हो गई है। मां के चिल्लाने की आवाज सुनकर बड़ा बेटा खेत से थोड़ी दूर पर स्थित घर से दौड़कर मौके पर पहुंचा और घायल मां को अस्पताल पहुंचाया, जहां उसका इलाज जारी है। अब इस मामले में बेटे और बहू को पुलिस ने डिटेक्ट कर लिया है। सोचिए क्या जमाना आ गया है, एक छोटे से जमीन के टुकड़े के लिए अपनी ही मां को कलयुगी बेटे और बहू ने पीट दिया। बहरहाल आगे बढ़ते हैं बड़ी खबर, निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी के खिलाफ राजकार्य में बाधा का केस दर्ज किया गया है। भाटी ने जैसलमेर में निजी कंपनी के विरोध में हो रहे प्रदर्शन के दौरान 2 युवकों को पुलिस की जीप से जबरन उतार लिया था। पुलिस अधीक्षक सुधीर चौधरी के निर्देश पर दर्ज केस की जांच CID और CB करेगी। पुलिस ने बताया कि शुक्रवार को 2 ग्रामीणों को जैसलमेर में निजी कंपनी के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान उत्पात के आरोप में पकड़ा था। दोनों को पुलिस ने जीप में बैठाया था। इसी दौरान पहुंचे विधायक ने उन्हें पुलिस की जीप से उतार लिया था। दरअसल जैसलमेर के बैया गांव में निजी कंपनी ग्रिड सब स्टेशन यानी कि GSS का निर्माण कर रही है। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि ओरण की जमीन को पहले सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज किया जाए। ओरण भूमि को बचाने के लिए वहां पर ग्रामीण 16 दिनों से धरने पर है। शुक्रवार को शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी भी मौके पर पहुंचे। एक और बड़ी खबर, नरेश मीणा को टोंक जेल लाया गया है। कोतवाली थाने में कड़ी सुरक्षा के बीच टोंक जेल लाया गया है। पुलिस कार से उतारकर कड़ी सुरक्षा के बीच मीणा को टोंक जेल के अंदर ले गई। देवली कोर्ट ने नरेश मीणा को 14 दिन की न्यायिक अभिरक्षा में भेजा है। आपको याद होगा 13 नवंबर को देवली उनियारा में उपचुनाव के दौरान नरेश मीणा ने SDM Amit Chaudhary को थप्पड़ जड़ दिया था, जिसके बाद मामला काफी ज्यादा भड़क गया था। खैर आगे बढ़ जाते हैं। बड़ी खबर, राजस्थान सरकार प्रदेश के 20 लाख से ज्यादा बेसहारा बच्चों को 6 माह से पालनहार योजना की सहायता राशि जारी नहीं कर रही है। इनमें सीकर जिले के भी 15,900 बच्चे भी शामिल है। हालात यह है कि बच्चों को सहायता नहीं मिलने की स्थिति में वे स्कूल की फीस तक नहीं चुका पा रहे हैं। दरअसल बजट नहीं होने की स्थिति में बच्चों को पालनहार योजना में लंबे समय तक सहायता राशि का भुगतान नहीं हुआ है। हालांकि इसी बीच एक खबर आ रही है कि अब सरकार के कार्यकाल का एक साल पूरा होने पर 15 दिसंबर के आसपास एक साथ यानी कि जून से नवंबर तक की बकाया राशि का भुगतान करने की तैयारी सरकार कर रही है। हालांकि इसके लिए बच्चों को 30 नवंबर तक स्कूल व आंगनबाड़ी केंद्र का अध्ययन प्रमाण पत्र सत्यापन करवाना होगा। आगे बढ़ जाते हैं, मौसम पर भी एक नजर डाल लेते हैं, क्योंकि उत्तर भारत में हो रही बारिश और बर्फबारी के असर से राजस्थान के श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ में कोल्ड डे जैसा मौसम बन गया है। खासकर राजस्थान के उत्तरी भागों के 5 जिलों में घने कोहरे का असर देखा जा रहा है और आज भी श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर, झुंझुनू, चूरू और बीकानेर के कई हिस्सों में घना कोहरा छा सकता है। वैसे फिलहाल प्रदेश भर का मौसम साफ रहेगा, लेकिन अब ठंड बढ़ेगी। हालांकि मौसम विभाग के जानकारों की माने तो कड़ाके की ठंड की शुरुआत दिसंबर से होगी। यही थी आज की बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आप अपडेट रहे बड़ी और काम की खबरों से। धन्यवाद।